जे मात अदी राशिफल पंचांग में आपका स्वागत है बात करेंगे आज की मकर राशिफल के बारे में राशिफल जानने से पहरे जानते हैं आज का देनिक पंचांग तीस मैई दो हजाद चौबिस गुरुवार का दिन जैष्ट महा कृष्ण पक्ष की सब्तमीति थी धनिष्टा नक्षत्र में दिन की शुरुवात हो रही है सुबह साड़े साथ बजे के बाद शतिभीशा नक्षत्र का प्रभाव रहेगा सुबह ग्यारब बच कर तैतालिस म रहसपती त्री ग्रहीयुग बना रहे हैं व्रिशव राशय तक रहेगा वही रहुकाल के समय कोई भी नया शुबकारिया ना करे विगना सकती है तो चलिए बात करते हैं आपके राशी फल के बारे में मकर राशी वालो νौकरी वैपार में आज अनुकूलता देखने को मिल सकता है जो लोग सरकारी नौकरी करते हैं आज का रचितर में काम का बोज़ बढ़ सकता है हलाकि पुर्व में किये गए इस आपको पुर्चाहित किया जा सकता है आपका इस से मान सम्मान बढ़ेगा आज किसी प्रतिश्ठीत व्यक्ति से मिलने का अफसर आपको मिल सकता है मकर आशीवालों जो बिजनेस करते हैं आज कारोबार से अच्छी कमाई हो सकती है कारोबार को बढ़ाने के बारे में आज कोई महतोपुर्ण निर्ने ले सकते हैं नए व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं लेकिन कोई बड़ा इन्वेस्टिमेंट जल्दवाजी में करने से बजे नौकरी में तरक्की के साथ साथ परमोशन मिलने के योग बन रहे हैं मकर राशी वालो आज व्यापार में लेंदन करते समय बहुत जादा साथानी रखे हैं खर्च में जबरदस्त वृधी देखने को मिल सकता है आज किसी योजना में धन का निवेश ना करे तो अच्छा रहेगा मकर राशी वालो आज अध्यात्मी की तरफ आपके रूची बढ़ेगी बहुत जादा भावुक होने के कारण आज कोई भी निरने लिने से बचना होगा आज पारिवारिक जीवन में एक सुख सम्रिधी बढ़ेगा आज भौतिक सुख सुविधा पर धन्द खर्च कर सकते हैं मकर राशी वालो ग्रहस्त जीवन का आनंद लेंगी आज घर परिवार में सुखत बातावरन रहेगा टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा कोई बड़ी उपलगधी आपको मिल सकती है समाधिक इस्तर पर आज पत्पतिष्ठा में व्रिधी हो सकती है कोई अधूरा काम आप पूरा कर सकते हैं मकर आशिवालो किसी धार्मिक आयोजन में आप हिस्सा ले सकते हैं पारिवारिक सदर्स्यों में आपसी सौहार्द भावना बना रहेगा कांपत्य जीवन आपका सुख में रहने वाला है जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा आज स्वास्त के प्रतिला परवाही करने से बचे स्वास्त में उताचरहाव देखने को मिल सकता है आज भाग्यांक पाच और भागिशाली रंग औरेंज मकर राचिवालो गुरुवार के दिन देव गुरु बिरहस्पती की पूजा केले के वरिक्ष में जरूर करें धूप दीप जलाएं और ओम नमो भगवते वासु देवाय नमः मंत्रका जाब करें इससे आपके जीवन में सुख सम्रिधी बढ़ेगा